हेलो बच्चों, आपको बोर्ड पे कुछ दिख रहा होगा, ट्रिग्नोमेट्रिक फार्मूले, फार्मूले, फार्मूला नहीं फार्मूले, यानी हम बहुत सारे फार्मूले <clears throat> और हिंदी में सारे ना बोले, बहुत सारे फार्मूले, मतलब वैसे सारे इस वर्ड होता नहीं है, फिर भी बोलने में क्या दिक्कत है, अब हम कुछ भी बोल सकते हैं। बहुत सारे फार्मूले डिस्कस करने जा रहे हैं। देखिए ट्रिग्नोमेट्री में कुछ आइडेंटिटीज तो आपने पढ़ी हैं, sine square theta plus cos square theta one होता है, one plus tan square theta sec square theta होता है, one plus cot square theta cosec square theta होता है, tan theta sine upon cos होता है, ये सब पढ़ा है आपने। अब मैं एंगल्स के बारे में बात करूंगा। अगर एंगल्स कुछ लफड़ा कर रहे हैं, साइन जीरो डिग्री यानी zero degree, thirty degree, forty five, sixty और नाइन्टी तक की वैल्यूज़ भी हमको याद हैं। नाइन्टी से ऊपर की वैल्यू टू सेवेंटी तक हो, थ्री सिक्सटी तक हो, हज़ारों में वैल्यू हो, उसके लिए भी हमने फार्मूले पढ़ लिए हैं कि भाई आप one eighty plus theta, one eighty minus theta, three sixty वाले बहुत सारे हमको फार्मूले बताए जा चुके हैं। हम इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे, उसको देख लीजिएगा। आज हम बात करने जा रहे हैं कि बहुत सारे, मान लिया दो एंगल मान लिया प्लस में लिखे हैं तो कैसे करेंगे, मल्टीप्लाई में दो ट्रिग्नोमेट्रिकल फंक्शन कैसे करेंगे। क्योंकि फार्मूले लिखा है और बहुत सारे फार्मूलेज हैं, फार्मूलेज वर्ड रॉन्ग है फिर भी बोलने में क्या दिक्कत है, तो फिर कैसे इसको करेंगे जरा समझिएगा। ये तो देखो एक फार्मूला जो हम लिखने जा रहे हैं वो तो याद करना पड़ेगा, रेस्ट हम उसी फार्मूले से निकालेंगे। देखिए जैसे साइन ए प्लस बी, अब देखिएगा they are not given in multiplication, ये मल्टीप्लाई नहीं है, ए प्लस बी साइन का एंगल है और दो प्लस में लिखे हुए हैं, तो ये फार्मूला बनता है sine A into cos B plus cos A into sine B. अगर यहां पर माइनस लग जाएगा साइन ए माइनस बी, पहले हम पूरा साइन और कॉस का खानदान खोजेंगे, पहले साइन का खानदान लेंगे, इसके बाद कॉस का खानदान लेंगे, फिर टेन का खानदान, अलग अलग खानदान को हम लेकर के वर्ड करेंगे। पहले साइन का खानदान ले रहे हैं क्योंकि एक साथ फार्मूले लिखने पड़ेंगे और रब करने पड़ेंगे, इसलिए हम साइन ले रहे हैं। Minus cos A into sine B, sine cos एक साथ लेके चल रहे हैं। इसके बाद अगर कॉस ए प्लस बी हो तो ये होता है cos A into cos B minus, यहां प्लस में यहां माइनस लगता है, इसको डेरिवेशन नहीं करना है, इसको प्रूफ नहीं करना है, into sine A into sine B. और अगर कॉस ए माइनस बी हो तो साइन बस चेंज हो जाएगा, ये होगा cos A into cos B minus की जगह प्लस हो जाएगा, यहां पर आएगा sine A into sine B. अभी दो ही खानदान लेते हैं, ये पहला इक्वेशन है, ये दूसरा इक्वेशन है, ये तीसरा है और ये चौथा है। अभी टेन की बात नहीं करते हैं। देखिए एक तो चार फार्मूले ये हो गए। इसके बाद क्या करिए आप कि इक्वेशन वन में और इक्वेशन इसमें, या ऐसा करिए वन टू को ऐड कर दीजिए, adding equation one and two, equation one and two. देखो जब ऐड करोगे, जरा ध्यान से समझें, इधर ये प्लस में है, ये माइनस में कट जाएगा, और ये दोनों सेम है और दोनों प्लस में है, तो इधर आएगा two sine A cos B, इधर क्या आएगा sine A plus B plus sine A minus B is equal to two sine A into cos B. ये फार्मूला आपको बना fifth. Two sine A cos B का फॉर्मूला क्या आया, sine A plus B into sine A minus B, यानी दो एंगल है ए और बी, एक साइन ए है एक कॉस के साथ है, दोनों मल्टीप्लाई में है। अब दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दो, subtracting equation one and two, दोनों को सब्ट्रैक्ट करते हैं। जब सब्ट्रैक्ट करोगे देखिए ध्यान से क्या लफड़ा होगा, यहां माइनस लगेगा, यहां माइनस लगेगा और यहां प्लस हो जाएगा। जब आप यहां माइनस करोगे दोनों आपस में कैंसिल हो जाएंगे और ये cos A sine B, cos A sine B दोनों प्लस में है तो दोनों ऐड हो जाएंगे, और इधर आएगा sine A plus B, sine A plus B minus sine A minus B is equal to two cos A sine B, two cos A sine B. ऐसा करते हैं हम साइन खानदान को ही लेते हैं, कॉस खानदान भी नहीं लेते हैं, कॉस को हटा देते हैं, कॉस को बाद में बात करेंगे, पहले साइन खानदान का पूरा जो, जो वही खाता है इसको सही करते हैं। तो ये इक्वेशन टू आएगा, ये इक्वेशन थ्री आएगा, ये इक्वेशन फोर आएगा, ठीक है। तो एक ये फॉर्मूले मिल गए आपको, two sine A cos B, two cos A sine B. देखिए फार्मूले में कंफ्यूज मत होइएगा, अगर मैं साइन को पहले लिख दूं कॉस को बाद में लिख दूं तो ये साइन ए कॉस बी बन जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। अच्छा अब क्या करें, इसके बाद एक और फार्मूला देखिए, यहां पर इक्वेशन वन में, यहां देखिए इक्वेशन, यहां देखिए, इसके बाद लिख रहा हूं मैं, हमने यहां मान लिया कि लेट ए प्लस बी जो है यहां पर हमने इसको सी मान लिया, इस पूरे को एक एंगल मान लिया सी।
और a माइनस बी को हमने मान लिया d। इन दोनों इक्वेशन को जब सॉल्व करेंगे, दोनों को ऐड करोगे, क्योंकि इधर आप मान रहे हो c, इसको मान रहे हो d, इधर a और b है, तो इधर की वैल्यू भी तो सी डी के फॉर्म में आना चाहिए। तो जब दोनों को ऐड करोगे तो आएगा two A is equal to C plus D. आप एलेवेंथ क्लास में ये मान लिया जाता है कि आपको सिंपल अलजेब्रा आती है। दोनों को ऐड करोगे, b और b कट जाएगा, a plus A two A, C plus D इधर आएगा, तो a की वैल्यू क्या आएगी, c plus D by two. दोनों को सब्ट्रैक्ट करो, माइनस करो, तो ये माइनस करोगे तो साइन यहाँ बदल जाएगा, ये निगेटिव हो जाएगा, ये पॉजिटिव, ये निगेटिव, तो ए कट जाएगा, यहां से टू बी आएगा, two B is equal to यहां सी माइनस डी आएगा, तो बी की वैल्यू आएगी C minus D by two. ये बी निकल आया, ठीक। अब आपने a प्लस बी मान लिया है c, a माइनस बी मान लिया है d, और a की वैल्यू आई है c plus D by two और इस b की वैल्यू आई है c minus D by two. तो इक्वेशन थ्री में रखिए, देखिए ध्यान से, बाई इक्वेशन थ्री, इक्वेशन थ्री क्या है, ये हो जाएगा sine C plus sine D. तो मैं इसी में चेंज कर देता हूं, ये एंगल क्या बन गया, ये बन गया साइन सी, पूरा रब कर दो, अच्छा, ये इक्वेशन बन गया sine C plus sine D, sine C plus sine D is equal to two sine A था, टू साइन ए की वैल्यू क्या है, C plus D by two into cos C minus D by two. तो एक फॉर्मूला बन गया sine C plus sine D is equal to two sine C plus D by two into sine into cos C minus D by two. एक एंगल को सी मानेंगे, एक एंगल को डी मानेंगे, कंफ्यूज मत होइएगा, बुक में एक्स वाई भी लिख सकते हैं, ए बी भी लिख सकते हैं, हमने सी डी मान लिया। इक्वेशन फोर में रखिए, बाई इक्वेशन फोर, फोर में लिखोगे तो ये सी हो जाएगा, यहां माइनस हो जाएगा, तो यहां पर फॉर्मूला क्या बनेगा एक, sine C minus sine D is equal to cos पहले आ गया two cos C plus D by two into sine C minus D by two. ये फार्मूले दिमाग में भी रखने पड़ेंगे, ध्यान से समझिएगा, ठीक है, तो कंफ्यूज मत होइएगा। तो ये फार्मूले दो और बने, sine C plus sine D, sine C minus sine D. इसके पहले क्या बना था, two sine A cos B, two cos A sine B, ठीक। आगे देखिए, अभी साइन खानदानी चल रहा है, अभी हम कॉस खानदान को टच नहीं कर रहे, ध्यान रखिएगा, अभी कॉस के बारे में बात करेंगे। अब देखिए, अगर मैं पुट कर दूं, वैसे पुटिंग वर्ड रॉन्ग होता है, सब्स्टिट्यूशन इज राइट वर्ड, लेकिन मैथमेटिक्स थोड़ा सा ग्रामर को अवॉइड कर देती है तो कोई दिक्कत नहीं है। Putting B is equal to A in equation one, one में बी को ए रख दूं तो ये ए प्लस ए हो जाएगा, ये बन जाएगा साइन टू ए, और इधर क्या आएगा sine A into cos A plus cos A into sine A. तो sine A cos A plus cos A sine A same चीज है, तो two sine A cos A, Two sine A cos A. तो ये साइन टू ए का फार्मूला होता है two sine A cos A. एक चीज ध्यान, ध्यान समझिएगा, यहीं से हम कुछ अमेंड करते हैं इसको। जब यहां पर एंगल टू ए था तो यहां एंगल आधा हो गया, ए हो गया, यानी जो भी यहां पर एंगल होगा उसको यहां पर आधा कर सकते हैं। यानी कि अगर मान लिया मेरे पास यहां साइन ए होता केवल, तो यहां क्या बन जाता, ये बन जाता two sine A by two into cos A by two बन जाता, बन सकता है। अगर यहां थ्री ए होता और मैं कहता टू ए का फॉर्मूला लगाइए, तो जो भी यहां एंगल होगा उसको हाफ कर देंगे आप, जो भी एंगल यहां होगा, अगर ये अप्लाई हो रहा है फॉर्मूला तो ठीक है। तो ये साइन खानदान में हो गया, हमने पहले साइन ए प्लस बी लिखा, साइन ए माइनस बी लिखा, दोनों को ऐड किया तो two sine A cos B का फॉर्मूला बना, फिर दोनों को माइनस किया तो two cos A sine B का बना, फिर मैंने ए प्लस बी को सी माना, ए माइनस बी को डी माना, ए बी की वैल्यू सी डी के फॉर्म में रखी तो sine C plus sine D बना, sine C minus sine D बना, फिर हमने बी को ए रखा तो साइन टू ए बना। तो इतना ही जो कार्यक्रम कॉस के साथ करना पड़ेगा। अब आते हैं कॉस खानदान को उठाते हैं, साइन को किनारे रख देते हैं। अभी थ्री ए वाले फॉर्मूले भी आएंगे लेकिन उसमें कॉस खानदान भी कूद पड़ेगा, इसलिए उसको अभी हम डिस्टर्ब नहीं कर रहे हैं। देखिए कॉस का देखते हैं क्या है लफड़ा। देखिए इक्वेशन हम आगे मानेंगे, जो भी इसका वन टू होगा सीरियल आप देख लीजिएगा। कॉस ए प्लस बी का फार्मूला होता है cos A into cos B minus sine A into sine B. यहां ऐसा होता है, क्यों होता है इसका प्रूफ नहीं हम बता रहे कि दोनों कॉस एक साथ होते हैं, दोनों साइन एक साथ होते हैं और प्लस वाले फार्मूले में यहां माइनस लगता है। This is equation number one. अब आप कहेंगे थ्री फोर उधर मान लिया, कोई दिक्कत नहीं, कुछ नंबरिंग आप कर लीजिएगा। इसके बाद कॉस ए माइनस बी जब आप करेंगे तो आएगा cos A into cos B plus यहां पर आएगा sine A into sine B. अब वही यहां पे करिए, दोनों को ऐड कर दो, adding equation one and two. जब एडिंग करोगे तो ये क्या होगा, ये माइनस है ये प्लस है, कट जाएगा, और ये कॉस ए कॉस बी दो टू टाइम्स आएगा, इधर क्या आएगा cos A plus B plus cos A minus B is equal to two cos A into cos B. ये इक्वेशन थ्री आया। एक बार दोनों को माइनस कर दो, subtracting equation one and two. जब सब्ट्रैक्ट करोगे तो यहां माइनस लगेगा, यहां माइनस लगेगा, यहां भी माइनस लगेगा क्योंकि ऑलरेडी पॉजिटिव है। तो ये इधर क्या आएगा, cos A plus B minus cos A minus B is equal to, ये दोनों निगेटिव आ गए ना, तो ये आएगा minus two sine A sine B. अब देखिए इक्वेशन नंबर फोर, इसके दो तरीके हैं। अब इस माइनस को हटाने का एक तरीका ये है, फिलहाल यहाँ एक तरीका है कि मैं इसको माइनस से मल्टीप्लाई कर दूं तो पहले कॉस ए माइनस बी आ जाए, फिर कॉस ए प्लस बी आ जाए। तो cos A minus B minus cos A plus B, ये plus two sine A cos B हो, साइन ए साइन बी हो सकता है, अभी हम कर नहीं रहे हैं। फिर आपने क्या एज्यूम किया, वही पूरा जो वहां कार्यक्रम किया था, ए प्लस बी को सी माना, ए माइनस बी को डी माना, तो यहां से ए की वैल्यू क्या निकली, C plus D by two, और बी की वैल्यू क्या निकली, C minus D by two, वही वहां जैसे आपने माना था। तो बाई इक्वेशन थ्री, इक्वेशन थ्री क्या देगा आपको, बाई इक्वेशन थ्री, थ्री, अब यही हम पहुंच रहे हैं, आप यही हम चले चल चलते हैं। ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा आपका कॉस सी, ये बन जाएगा, पूरा रब कर दीजिए, ये बन जाएगा cos C plus cos D is equal to two cos C plus D by two into cos C minus D by two. तो एक ये फॉर्मूला बन गया। इक्वेशन फोर में रखते हैं वैल्यू, तो जब इक्वेशन फोर में वैल्यू रखेंगे बाई इक्वेशन फोर, ये थोड़ा लफड़े वाला है, बाई इक्वेशन फोर, तो ये क्या बन जाएगा, cos C minus cos D is equal to minus two sine C plus D by two into sine C minus D by two. देखो एक तो ये फार्मूला हो गया। इस माइनस को हटाने का यहां पर क्या विकल्प हमारे पास है, हम यहां से माइनस कॉमन ले लें तो ये बन जाएगा साइन, माइनस कॉमन लेंगे तो ये बन जाएगा D minus C by two, और अगर इस पूरे को हम थीटा मान लें तो sine minus theta minus sine theta होता है minus sine D minus C by two, और ये माइनस इसको जाके प्लस कर देगा तो ये फॉर्मूला बन जाएगा two sine C plus D by two into sine, यहां पलट जाएगी value D minus C by two. तो ये अक्सर अप्लाई होता है, लेकिन अगर आप ये अप्लाई कर देते हैं तो you are not wrong, you are also right, लेकिन चूंकि ये अप्लाई होता है लोग ये बोलेंगे, तो दोनों आपको याद होने चाहिए। तो ये तो सी डी फार्मूले हो गए। अब कौन से फार्मूले हैं, टू ए वाले फार्मूले देखिए, इसी में हम बात करने जा रहे हैं। इक्वेशन वन में बी की जगह वन रख दीजिए, बी सॉरी बी की जगह ए रख दीजिएगा। In equation one putting B is equal to one, putting is wrong word, substituting आप लिखिए, अच्छी बात होगी, नहीं कि लोग यही कहेंगे ये पुटिंग बताता है, पुटिंग इज रॉन्ग, लेकिन हम पुटिंग ही लिखेंगे। Putting B is equal to A in equation one. देखो जब बी को ए रखोगे तो ये कॉस टू ए बन जाएगा, और ये आएगा cos A into cos A, तो आएगा कॉस स्क्वायर ए माइनस ये आएगा साइन स्क्वायर ए। एक कॉस टू ए का तो ये फॉर्मूला बनता है, ठीक। या दूसरा यह है कि कॉस स्क्वायर ए को लिख सकते हैं one minus sine square A, ये आइडेंटिटी होती है, और minus sine square A already है, तो one minus two sine square A, एक फार्मूला ये बनता है आपका कॉस टू ए का। या आप साइन स्क्वायर को लिख दो one minus cos square A, तो एक फार्मूला बनता है two cos square A minus one. तो ये कॉस टू ए के तीन फार्मूले हैं, एक ये फार्मूला है और एक फार्मूला ये होता है। अब आप कहेंगे भाई याद कौन सा करें, कोई भी याद कर लीजिए, तीनों याद करने पड़ेंगे। इन दोनों का एक अपना वो है, एक अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। जब भी कॉस टू ए के साथ, जब भी कॉस टू ए के साथ वन आएगा प्लस में या माइनस में, तो आप याद रखिएगा कि वन इज द दुश्मन of cos two A, one is the enemy of cos two A. Cos two A का वन दुश्मन होता है, तो कॉस टू ए का वो फार्मूला जो वन को कैंसिल कर दे, और हम जानते हैं ये वाला फार्मूला अगर रखें यहां पर two cos square A minus one, तो दिस विल कैंसिल आउट. या अगर one minus cos two A आएगा तो हम लिखेंगे one minus one minus two sine square A, ये वाला फॉर्मूला, तो आएगा one minus one plus two sine square A, तो ये कट जाएगा, वन वन कैंसिल हो गया। तो हमेशा ध्यान रखिएगा कॉस टू ए का सबसे बड़ा दुश्मन वन होता है। जहां भी वन होगा कॉस टू ए दौड़ा के उसको लाठी मारेगा, और लाठी उसके पास कौन सी है, ये दो फार्मूले, ये याद रखिएगा हमेशा हमेशा हमेशा, ये दुश्मनी अदा करनी ही करनी है आपको। अच्छा, एक नोटिंग, जैसा कि हमने कहा भाई यहां पर एंगल क्या है टू ए, यहां एंगल आधा हो गया है, अगर यहां ए हो जाता तो यहां पर ए बाई टू हो जाता, तो यही फार्मूले कॉस ए के बन सकते हैं। एक बन सकता है cos square A by two minus sine square A by two. जरा इन फार्मूले जो लिख रहे हैं बहुत ध्यान से देखिएगा, जब आप ट्वेल्थ क्लास में जाएंगे वहां इंटीग्रल डिफरेंशिएशन एक नई ब्रांच आपको मिलेगी, इलेवेंथ में भी मिलेगी थोड़ी बहुत डिफरेंशिएशन, तो वहां टीचर कहेगा कि आपने इलेवेंथ में से पढ़ लिया होगा, ये डायरेक्ट वहां अप्लाई करेगा, तो कंफ्यूज मत होइएगा। दूसरा formula one minus two sine square A by two, और तीसरा formula two cos square A by two minus one. तो ये आपका कॉस खानदान का पूरा डिस्क्रिप्शन है। अब टेन खानदान आएगा, टेन में देखिए क्या है, tan A plus B, tan A minus B, cot A plus B, cot A minus B. Sec और कॉसेक के नहीं है, तो आप कहेंगे टेन और कॉट की क्यों है, क्योंकि अभी हम बता रहे हैं क्या दिक्कत है, इसलिए बनाया गया फार्मूला। देखिए टेन ए प्लस बी का फार्मूला क्या होता है, Tan A plus B is equal to tan A plus, actually sine A plus B upon cos A plus B होता है, sine A plus B upon cos A plus B लिख सकते हैं। ऊपर साइन ए प्लस बी खोल दीजिए, नीचे कॉस ए प्लस बी खोल दीजिए और ऐसे टर्म से डिवाइड कर दीजिए कि पूरा सिस्टम टेन में कन्वर्ट हो जाए। तो यही फॉर्मूला मिलता है, tan A plus tan B upon one minus tan A into tan B. ये इक्वेशन वन हो गया। दूसरा है टेन ए माइनस बी का formula, tan A minus tan B upon one plus tan A into tan B. Two, cot का साथ लिख दो, कॉट ए प्लस बी। अब देखिए, अब आप कहेंगे बस साइन का है कॉसेक का नहीं है, क्योंकि हमने कहा कॉसेक को साइन में कन्वर्ट कर लूं। यहां चूंकि डिनोमिनेटर का लफड़ा है और कॉट में चेंज करने के लिए आप सबको कॉट में कन्वर्ट करेंगे, एलसीएम लेंगे तो थोड़ा कॉम्प्लिकेशन हो जाता है, इसलिए फॉर्मूला दिया इन्होंने। अदरवाइज आप यहां से चेंज कर सकते हैं। कॉट ए प्लस बी को one upon tan A plus B रखिए, इस वैल्यू को पलट दीजिए और पूरे सिस्टम को कॉट में कन्वर्ट कर दीजिए, you will get the value. Cot A plus B का फॉर्मूला होता है cot A into cot B minus one upon cot B plus cot A. अब आप कहेंगे साहब प्लस में तो cot B plus cot A क्यों लिखा आपने, cot A plus cot <coughs> sorry cot A plus cot B लिख सकते हैं, हाँ लिख सकते हैं, हमने सिमेट्री के तौर पे लिखा है। क्यों लिखा देखिए रीजन। हम जब कॉट ए माइनस बी लिखेंगे तो यहां पर cot B minus cot A आएगा, cot A cot B plus one हो जाएगा और यहां पर आएगा cot B minus cot A. तो ये आपके, ये क्वेश्चन नंबर थ्री है, ये क्वेश्चन नंबर फोर है। जैसे साइन को उल्टा कॉसेक, टेन का उल्टा कॉट होता है, आप इसको पलट दीजिए और इसको साइन में चेंज कर लीजिए, सॉरी कॉट में चेंज कर लीजिए, अपने आप रिजल्ट आ जाएगा। अब जरा समझिएगा, दोनों को प्लस करने से कुछ मिलने वाला है नहीं, तो इसलिए वो two sine A cos B sine C C D formula apply नहीं होगा। आप डायरेक्ट बी को ए रख दीजिए क्वेश्चन नंबर वन में और क्वेश्चन नंबर थ्री में, इसलिए टू और फोर का काम खत्म हो गया है, इसको नोट कर लीजिएगा। देखिए अभी हम टू रब करते हैं क्योंकि टू का अब यहां पर कोई काम नहीं है। पुटिंग, पुटिंग मतलब सब्स्टिट्यूटिंग, बार बार मैं बोल देता हूं, b is equal to A in equation one. जब b को a रखेंगे तो यहां क्या बन जाएगा, tan A, tan A plus A tan two A हो जाएगा, इधर आएगा tan A plus tan A यानी two tan A upon one minus tan square A. तो ये टेन टू ए का फॉर्मूला बन गया। इसी प्रकार से आप यहां पर b इक्वल टू ए रख दीजिएगा, इन इक्वेशन वन में रखिएगा और इक्वेशन थ्री में रख रख दीजिएगा। जब थ्री में रखेंगे तो ये क्या बन जाएगा, ये कॉट टू ए का फॉर्मूला बन जाएगा, ये कॉट टू ए का फॉर्मूला बन गया, क्या आएगा cot square A minus one upon two cot A. जैसा कि हम पीछे बता चुके हैं कि चूंकि यहाँ टू ए है इसलिए यहाँ ए है, यानी जो भी यहाँ पर एंगल उसका आधा हो गया है। तो आप चाहें तो अगर केवल यहाँ टेन ए लिखा हो तो इसको लिख सकते हैं two tan A by two upon one minus tan square A by two, और अगर ए बाई टू, और अगर यहाँ पर कॉट ए है तो इसको लिख सकते हैं cot square A by two minus one upon two cot A by two लिख सकते हैं, जरूरत पड़ेगी तब, ऐसा नहीं कहीं भी टेन ए है और आप उठा के फॉर्मूला लिख देते हैं। तो ये आपके टू ए के फार्मूले हो गए, ठीक है। अब थ्री ए वाले फार्मूले देखिएगा क्या होते हैं। थ्री ए का फार्मूला निकाल भी सकते हैं आप, प्रूफ कर सकते हैं, प्रूफ की जरूरत है नहीं। साइन थ्री ए होता है three sine A minus four sine cube A. Actually हम करेंगे क्या, साइन थ्री ए को लिखेंगे ए प्लस टू ए और फिर साइन ए प्लस बी का फॉर्मूला खोलेंगे और सबको कन्वर्ट कर देंगे आप साइन में। इसी प्रकार से ये कॉस थ्री ए होता है, ये four cos cube A minus three cos A होता है, four cos cube A minus three cos A होता है। हम बता दें इसमें ये थ्री ए को लिखा गया है साइन, ऐसे बनाया गया है ए प्लस टू ए, फिर साइन ए प्लस बी का फॉर्मूला खोला गया है तो sine A cos two A plus cos A sine two A, बाद में पूरे सिस्टम को साइन में कन्वर्ट कर दिया गया है, तो ये रिजल्ट आया है। प्रूफ कर लीजिएगा अगर चाहें आप। इसी प्रकार से टेन थ्री ए का फॉर्मूला आएगा तो आएगा three tan A minus tan cube A upon one minus three tan square A. अब इसको आप पलट दीजिए, सबको अपान में लिख दीजिएगा तो कॉट थ्री ए का फॉर्मूला आप बना सकते हैं। देखिए मैं बना रहा हूं, किताब में नहीं लिखा होगा, कभी-कभी कंपटीशन में जरूर पूछ देते हैं कॉट थ्री ए का। मैं इसको पलट रहा हूं, यानी one upon tan three A, ये कैलकुलेशन देख लीजिएगा। सो जब पलटेंगे तो आएगा one minus three tan square A upon three tan A minus tan cube A, ठीक। अब आप कॉट में कन्वर्ट करिए, देखो ये है वन, न्यूमरेटर देख रहा हूं, one minus three tan square को लिखेंगे one upon cot square A upon, ये आएगा three upon cot A minus one upon cot cube A. ये क्यूब ए है, क्यूब ए नहीं है। अब समझे बार बार सर क्यूब ए क्यों बोल रहे हैं, क्यूब ए, ठीक है, मैं ऐसे ही बोल रहा हूं। यहां पर कॉट स्क्वायर एलसीएम लीजिए तो आएगा क्या, cot square A minus three, ये आएगा अपान कॉट स्क्वायर ए।
यहां पर क्या करेंगे, यहां पर कॉट क्यूब ए एलसीएम लीजिए। यहां जब कॉट क्यूब लिखेंगे तो यहां आएगा three cot square A minus one whole upon cot cube A. देखिए ये cot square A cot cube के दो पावर कम कर देगा, ए कॉट ऊपर जाएगा और मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये आएगा cot cube A minus three cot A upon three cot square A minus one. This is the formula of cot three A. तो these are the formulae, so many formulae, बहुत सारे इस फार्मूले ट्रिग्नोमेट्री के हैं, इन्हें आप याद कर लीजिएगा, मेमोराइज कर लीजिएगा, इनका यूज भी बहुत जगह होगा, आगे इंटरमीडिएट में अलग-अलग ब्रांचेज ऑफ मैथमेटिक्स में होगा। Okay, thank you.